Facebook तो दो हम सब चलाते हैं लेकिन Facebook में कभी-कभी हमें कुछ ऐसा फीचर एक देखने को मिल जाता है support charity नाम से जब हम post कोई भी डालते हैं उसमें सबसे नीचे आता है support charity ठीक है तो उस feature से क्या होता है क्या उसके फायदे हैं और क्या-क्या चीजे उससे ऊसकती है और किस काम में आता है और normally क्यों यूज किया जाता है वो सारी चीजे ठीक है तो यह सारी चीजों को जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रही है और वेलकम बैक तो चैनल वेलकम बैक तो दसुप फाइव चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले समझते हैं कि non-profit organization कौन सी होती है non-profit organization जो वह होती है जैसे एंजीयों सोते हैं आपके जो किसी भी बिना profit के organization चलती है और जिसमें किनका कोई मतलब कुने कुछ भी अर्णिंग नहीं नहीं कोई भी product से deal or service नहीं करती है वो सबकी समाज की भलाई के लिए जो काम करती है वो सारी आपकी non-profitable आपकी organization होती है ठीज है तो उसके अंदर अगर जब भी आपकी non-profit organization कोई कुछ receive करती है या फिर कोई fund receive करना चाहती है facebook के through सबसे पहले उसको registered होना पड़ता है facebook के अंदर कि वो facebook से payment जो आती है charity आती है जो तो उसको receive करते है यह जानने के लिए कि आपकी country इस चीज के लिए available है या फिर eligible है या नहीं आप अपने facebook post में जा सकते हो facebook post को जाके अगर आपको वो वाला option आपको दिखता है तो आपकी country उस charity के लिए available है आप उसको available कर सकते हो उसको use कर स सकते हो या फिर उसमें किसी भी अगर आपको कोई ऐसा मिलता है जो आपको charity मांग रहा है या फिर किसी को आपको करना चाहते हो तो आपको easily आप उससे कर सकते हो अगर वो आपकी कंडिटे से बिलोंग करता है और दोनों कर क्राइटीरिया में यह चीज पॉजिव होती है त लिकिन अगर आप किसी non-profit organization के लिए डोनेट करते हो तो वो पूरा exempted रहता है उसका कोई टेक्स आपको पे नहीं करना होता है या फिर आगे जाके उसमें से कोई टेक्स सेशन पार पॉर्शन आपका नहीं होता है अगर आपने किसी सोसाइटी को यहां पर किसी person को यहां प प्राइवेट रखना चाहते हैं तो आप प्राइवेट भी कर सकते हो लेकिन अगर आप फ्रेंड्स में भी आप शो करते हो तो आपको जो amount है वो कभी भी डिस्क्लोज नहीं होता वो एक प्राइवस मेंटर है सबसे चीज़ मुझे इसमें यह लगती है कि इसमें जब यह है सबसे बैटर क्या होता है कि Transparency means अब जब भी कुछ donation करते हो डायक्ली Facebook को जाता है और Facebook जाने के बाद वो डायक्ली उस organization पर जा सकता है कि जिसको आप फंड transfer करना चाहरे हो कि मतलब वो बंदा वहाँ पे जो actual cause के लिए है वो fundraise किया गया था वहाँ पर transfer करेगा नहीं कुछ ऐसे cases शायद आपने कहीं सुने हो ठीक है तो इसी चीज़ को थोड़ा सा create करने के लिए positive create करने के लिए काफी अच्छा point है कि यहाँ पर बिलकुल transparency होती है यहाँ पर कोई भी एक negative point या फिर किसी भी एक conflict की situation बिलकुल नहीं आती सबसे important यहाँ पर आता है आप लोगों के मिदिमाग में होगा कि जब भी हम कोई यहाँ पर donation करते हैं तो वो कितना percent of ratio जाता है आपके organization को जो आपकी non-profit organization उसके पास कितना fund यहाँ पर जाता है तो सबसे इस चीज को doubt में सबसे पहले कर देता हूं कि जो जितना भी आपका portion होता है जितना भी 100% मान लो आपने 1000 रुपए अगर ट्रांस्फर करें हैं और टोटल मिला के एक लाग आपका हुआ है सौ लोगों से मिला के तो पूरे एक लाग के एक लाग 100% आपका अमाउंट आपका ट्रांस्फर होता है आपके नॉन प्रॉफिट और्गनाजेशन के लिए मतलब कि यहां पर कोई भी इस्टर के डिरक्शन नहीं होता सम्टाइम्स जैसे कि आप अगर आपने यूट्यूब के आपको सुपर चैट के बारे में सुना होगा तो सुपर चैट में क्या होता है क है फिर क्रेटर और फंड्रेजर होगा या फिर नॉन प्रॉफिट होती है वो सब आपकी डोनेशन को देख सकते हैं बले ही आपने उस चीज़ को शेयर ना किया हो डिस्क्लोज ना किया हो वो क्योंकि और उस साथ ही साथ आपका अमांट भी उनको विजिबल होता है वो इस चल रहा है रहत है नहीं डोनेशन चल रहा है उनका कहिं बहुंकर साथ अपनी आप सप्टेशं साथ करते हैं तो वहां पहर पर अपे सपोर्चेर करने के बाद आपको इहां पर आपको हैं इस अपर्ट आ मुसे के दिक है जो भी आप उसमें लेटर यहाँ पर एड करना चाहते हो उससे डोनेशन और नॉन प्रॉफिट से रिलेटेड जो भी आपके मतलब थॉट्स हैं उनसी को अब ले क्या पोस्ट कर सकते हो तो जो भी उसके वीवर्स होते हैं जो भी उन सब लास्ट यहाँ पर आता है कि जब भी हम एक फंड रेजर के पास कोई करते हैं और diese cycling Bella non-profit में transfer होता है fund तो वहाँ पर कैसे-कैसे taxation होता है suppose कि मैंने यहां पर किसी fundraiser को यहां पर donate किया donate करने के बाद मैं जितना भी amount यहां पर transfer करूंगा अपने fundraiser को या फिर किसी भी पर्टिकुलर person को तो वह ब्लुकुल exempted रहता है उसमें कोई आपका taxation नहीं हो था वह फुल अबाउंट वहाँ पर अगर 100 रुपीज है तो 100 रुपीज है वहाँ पर फंट्रेसर के पाद transfer हो जाता है और अगर फंट्रेसर जब अपने पूरा क्लेक्टिव करने के बाद पूरा आपका जब भी अपने regulations की according वो depend रहता है तो पैसे तो most of the आपकी non-profit organizations are taxable exempted रहते हैं उसमें कोई उनका tax नहीं लगता let's close this video by concluding for the full concepts and importance of support charity option तो इसमें सबसे best point यहाँ पर मिरे को लगा कि यहाँ पर 100% of amount आपका यहाँ पर donate होता है आपका Facebook से आपकी non-profit organization को second point मिरे को सबसे best लगा कि यहाँ पर कि आपकी ट्रांस्परेंसी क्रेटर रहती है कि ट्रांस्परेंसी किस बात की कि आप donation करते हो तो donation करने के बाद आपकी जो भी आपका amount होता है वो किसी third person के यहाँ पर जो creator है उसके पास खुद personally नहीं जाता है वो डिरेक्ली Facebook के तरूँ इस non-profit organization को transfer हो जाता है so thank you so much for watching this video I hope यह वीडियो आपको पसंद आयोगा तो और इसमें कई सारे points आपको इसमें जो मैंने आड करें आपको पसंद आया होंगे और कुछ नया जिसा आपको जानने के लिए मिला हो तो वीडियो को देखने के लिए बहुत दने बाद चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छा लागाओ तो लाइक कर देना कमेंट करके मुझे मैंने फीडबक जरूर बताना कि इसमें कोई से आपको पॉइंट अच्छा लगाओ या फिर मैंने कुछ छोड़ दिया हो जो आपके बार आप जो से बारे में जानते हो या फिर आपने कुछ ऐसी चीज लगी जो आपने मेरे चीज में अपने वीडियो में कवर नहीं करी तो मेरे को कमेंट में बिल्कुल बता देना और वीडियो को एंड तक देंगे लिए बहुत बहुत धन्यवाद ऐसा यह सेट तो थैंक यू सो मच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में